नमस्कार दोस्तों, वीडियो के थंबनेल में आपने ऑलरेडी देखे होंगे pan card correction training video. आप अगर स्टील सिटी कंपनी से N S D L branch I D लिए हो तो ये वीडियो जरूर देखो। इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को Pan Card Correction करके दिखाऊंगा कि Pan Card Correction कैसे करना पड़ता है, सारे डिटेल्स के साथ बताऊंगा। आपको अगर Pan Card Correction करना सीखना है प्लीज वीडियो को अंत तक देखो, तभी आपको समझ में आएगा। और ये फर्स्ट पार्ट है, इस वीडियो में मैं ओनली अकाउंट एक्नॉलेजमेंट नंबर कैसे जनरेट करना पड़ता है ये दिखाऊंगा, और सेकेंड पार्ट में बाकी का प्रोसेस कैसे करना पड़ता है वो दिखाऊंगा। तो आपको अगर Pan Card Correction करना सीखना है वीडियो को अंत तक देखो, तभी आपको समझ में आएगा। और आपने अभी तक अगर technical Chiru यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से वीडियो के नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे कि आगे आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। अभी मैं आप लोगों को N S D L branch I D के वेब पोर्टल से Pan Card Correction के लिए अकाउंट एक्नॉलेजमेंट कैसे जनरेट करना पड़ता है ये दिखाऊंगा। उससे पहले आपको कुछ जानकारी देना चाहता हूं। आप किसी का भी, आपके दुकान में कोई कस्टमर आया और बोला कि भाई मेरा Pan Card में गलती है, मेरा फादर नेम गलत है, डेट ऑफ बर्थ गलत है, फोटो सिग्नेचर भी मुझे चेंज करना है, तो मेरा Pan Card सही करवा दीजिए। आपको अगर कोई भी ऐसे बोलते हैं तो आप उनको क्या बोलेंगे? आपके पास अगर ब्रांच आईडी के अलावा दूसरे आईडी है तो उनका काम आप नहीं कर सकते हो। अगर आपके पास ब्रांच आईडी है तो आप हंड्रेड परसेंट उनका काम आसानी से कर सकते हो। किसी का भी Pan Card Correction करने के लिए ओल्ड जो Pan Card है उसका जेरोक्स कॉपी लेंगे, उसके साथ कस्टमर का जो आधार कार्ड है, Pan Card के लिए आधार कार्ड मैंडेटरी है, आधार कार्ड सही रहेगा तभी आप Pan Card सही कर पाएंगे। तो कस्टमर के अगर आधार कार्ड सही है तो आधार कार्ड उनसे ले लीजिए। अगर कस्टमर के आधार कार्ड में ही प्रॉब्लम है तो कस्टमर को बोलिए पहले आधार कार्ड सही करवा ले, फिर Pan Card Correction करें। तो अभी आपको क्या समझ में आया, किसी का भी आप Pan Card Correction करेंगे तो सबसे पहले आपको पुराना Pan Card लेना पड़ेगा, उसके साथ कस्टमर के जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आधार कार्ड लेना पड़ेगा। ये दोनों आप कस्टमर से लेंगे और कस्टमर से दो copy colour photograph passport size photo आपको लेना पड़ेगा। और आपके पास जो करेक्शन का फॉर्म है, आपको अगर पता ही नहीं है करेक्शन का फॉर्म कैसा होता है, कहाँ से डाउनलोड करना पड़ता है, मैं आपको बता दूं, जिस किसी भी कंपनी से N S D L branch I D लिए हो, मैं तो स्टील सिटी से लिया हूं और मैं स्टील सिटी का ही बात कर रहा हूं। आप अगर स्टील सिटी से लिए हो तो स्टील सिटी का जो बैक ऑफिस है, बैक ऑफिस में जाकर देखिए, आपको लेटेस्ट फॉर्म वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। वहां से आप फॉर्म को प्रिंट आउट कर लो, फिर कस्टमर के पास से जो फोटो लिए हो वो फोटो लगा लो फॉर्म में, फिर वहाँ पर कस्टमर से सिग्नेचर करा लो, जहाँ पर सिग्नेचर करना पड़ता है सब जगह में सिग्नेचर कर लो, प्रॉपर आप डॉक्यूमेंट सही कर लो। करने के बाद आपको लॉगिन मैनेजर ओपन करना पड़ेगा। जैसे अभी मैं लॉगिन मैनेजर ओपन किया हुआ हूँ। अभी यहाँ पर आपको अगर Pan Card की करेक्शन करना है, उसके लिए अकाउंट नॉलेजमेंट जनरेट करना है, तो आपको सबसे पहले यहाँ पर एक्सेप्टेंस में आना पड़ेगा। एक्सेप्टेंस में आने के बाद नीचे देखिए PAN change request oblique reprint, यहाँ से आप मतलब Pan Card का कोई भी समस्या है वो चेंज कर सकते हो। और किसी का Pan Card अगर खराब हो जाते है, बहुत पुराना हो गया, Pan Card का हालत बहुत खराब हो गया भाई, पहचान में नहीं आ रही पैन नंबर, अभी क्या करेंगे, अभी उसको रिप्रिंट करवा लेना है। तो आपके पास अगर ब्रांच आईडी है तो आप कस्टमर के Pan Card रिप्रिंट करके भी दे सकते हो। तो भाई अभी यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए बहुत सारे ऑप्शन आ गया है। और अभी और एक चीज मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग बोलते हैं N S D L branch I D के मदद से हम अगर Pan Card के लिए कोई भी काम करेंगे तो पैसे कहाँ से कटेगा, पैसे कितना कटेगा। भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखिए यहाँ पर एक वॉलेट है, यहाँ पर लिखा हुआ है अवेलेबल लिमिट। तो मेरे वॉलेट में थोड़ा बहुत पैसा है, आप इस वॉलेट में पैसे का लोड करना चाहते हो, स्टील सिटी का जो बैक ऑफिस है वहां से वॉलेट को लोड करना पड़ता है। आप खुद से ही U P I, net banking, debit card, credit card, ये सब के मदद से बहुत ही आसानी से वॉलेट को रिचार्ज कर सकते हो। वॉलेट को कैसे रिचार्ज करना पड़ता है इसके लिए ऑलरेडी मेरे चैनल में वीडियो है, आप जरा सर्च कर लो, आपको मिल जाएगा। अभी आपको मैं Pan Card Correction के लिए अकाउंट मैनेजमेंट कैसे जनरेट करना पड़ता है वो दिखाऊंगा। तो आप अगर Pan Card Correction करोगे तो सबसे पहले Pan Card नंबर देना पड़ता है, जो पुराना वाला Pan Card है, तो वही पुराना वाला Pan Card का नंबर मैं अभी यहाँ पर दे दूंगा। यहाँ पर पुराना वाला Pan Card नंबर दे दिया। अभी कैटेगरी ऑफ एप्लीकेंट, ये इंडिविजुअल पर्सन के लिए तो इंडिविजुअल आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद डेट ऑटोमेटिकली यहाँ पर रहेगा। उसके बाद एप्लीकेंट नेम, एप्लीकेंट नेम में क्या देंगे, देखिए नेम एज पर एप्लीकेशन, मतलब अभी जो सही उनका नेम है वो आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। ठीक है, अभी मैं इनका जिसका कर रहा हूँ इनका तो नेम में प्रॉब्लम नहीं है, ये फोटो सिग्नेचर चेंज करेगा जस्ट। तो नेम इनका डाल देता हूँ यहाँ पर। सबसे पहले लास्ट नेम देना पड़ता है, last name oblique surname जो भी है वो देना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट को देखकर प्रॉपरली आप यहाँ पर फिलअप कीजिए, गलती मत कीजिए, गलती करेंगे तो भाई बाद में प्रॉब्लम आ सकता है। तो मैंने लास्ट नेम फर्स्ट नेम दे दिया है। अभी फादर नेम, तो यहाँ पर मैं एप्लीकेंट का नेम दे दिया, उनका गार्जियन का नेम दे दिया। अभी यहाँ पर जो सबमिट ऑप्शन है इसमें क्लिक करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ।
ऊपर में देखिए ओके में मतलब कंफर्म करने के लिए यहाँ पर ओके में क्लिक करना पड़ेगा, तो मैं ओके में क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही देखिए इस साइड में पहले का जो Pan Card में नेम था वो आ गया। जिसका मैं Pan Card कर रहा हूँ उसके Pan Card में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो जस्ट फोटो और सिग्नेचर चेंज करेगा। अभी मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि आप अगर किसी का भी मान लीजिए किसी का फादर नेम में चेंज करेगा तो जो सही फादर नेम है वो तो इधर देंगे, और जो पहले का गलती था मतलब गलत फादर नेम था वो इधर पे आ जाएगा। अगर गलती होते हैं ना तो यहाँ पर रेड कलर आ जाती है, भाई ये प्रॉब्लम था आपका पहले। आपको जस्ट इतना ही करना है, यहाँ पर पैन नंबर देना है, उसके बाद एप्लीकेंट का जो अभी के सही नेम है डॉक्यूमेंट देखकर आप फिलअप करेंगे, उसके बाद फादर नेम फिलअप करेंगे, तो उसके बाद सबमिट करेंगे तो ऑटोमेटिकली पहले का जो डिटेल्स था वो आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन है, एक्सेप्ट और रिजेक्ट। आप अगर कंटिन्यू रखना चाहते हैं, Pan Card Correction का प्रोसेस आगे बढ़ाना चाहते हैं तो एक्सेप्ट में क्लिक कीजिए। करते ही देखिए यहाँ पर और डिटेल्स देने के लिए बोल रही है। फर्स्ट क्या डिटेल्स है, नेम ऑन कार्ड, मतलब Pan Card में आप कैसे नेम रखना चाहते हो। बहुत सारे ऐसे लोग मुझे मिला है जो मेरे से ब्रांच आईडी के लिए कांटेक्ट किए, बट उनके Pan Card में कुछ नेम होता है और Pan Card के ऊपर में कुछ नेम होता है, ठीक है। तो ऐसे प्रॉब्लम भी बहुत सारे लोगों के साथ होता है। एक्चुअल में नेम कुछ और है और Pan Card में शो कराते कुछ और है। ऐसे आपको नहीं करने। आप कस्टमर के डॉक्यूमेंट में उनका जैसे नेम है आप ऐसे सेम टू सेम यहाँ पर देंगे। भाई आप खुद से ही कोई एक्स्ट्रा चीज मत कीजिए, कस्टमर के डॉक्यूमेंट में जो भी डिटेल्स है वही डिटेल्स यहाँ पर दीजिए। अभी यहाँ पर name on card, customer PAN card में कैसे नेम रखना चाहते हैं कस्टमर से पूछ लीजिए। मेरा जो कस्टमर है वो उनके डॉक्यूमेंट में जैसा नेम है वैसे ही रखेगा, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं लगाएगा। तो मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ देना पड़ेगा, कस्टमर का जो डेट ऑफ बर्थ है वो दे देता हूँ। डेट ऑफ बर्थ देने के बाद कॉन्टैक्ट डिटेल्स, कॉन्टैक्ट डिटेल्स में फर्स्ट देखिए I S D code, India का I S D code है नाइन वन, नाइन वन यहाँ पर फिल कर दीजिए। उसके बाद एस टी डी कोड देना नहीं पड़ेगा। उसके बाद टेलीफोन नंबर, जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर दे दीजिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन, यहाँ पर इंडियन सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर मेल आईडी देना पड़ेगा। आप ध्यान रखिए जो भी मेल आईडी यहाँ पर देंगे उसी मेल आईडी पे ई Pan Card आएगा, ये बात आप ध्यान रखिए। कस्टमर के अगर मेल आईडी है वो दीजिए, और आप ऐसा मत कीजिए कि भाई आपका मेल आईडी सब में देते हो, मतलब सब एप्लीकेशन में आपका ही मेल आईडी देते हो, ऐसा मत कीजिए। आपके मेल आईडी और Pan Card एप्लीकेशन में मत दीजिए। कस्टमर का अगर मेल आईडी है वो यहाँ पर दे दीजिए, नहीं तो आप एक्स्ट्रा एक ईमेल आईडी बना लीजिए फिर यहाँ पर दे दीजिए, वही बेहतर है, बेस्ट है। मतलब कस्टमर के अगर ईमेल आईडी नहीं है, कस्टमर के एक ईमेल आईडी बना दीजिए फिर यहाँ पर फिलअप कर दीजिए, वो बेस्ट है एकदम। क्योंकि आपके मेल आईडी बार बार आप यूज करेंगे तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में ऐसा सोचेगा कि भाई ये कौन बंदा है कि खुद के नाम पर इतना Pan Card बना रही है। तो ऐसा मत कीजिए, जिसका Pan Card कर रहे हो उसी का ही मेल आईडी देने के लिए कोशिश कीजिए, नहीं तो उनके पास अगर मेल आईडी नहीं है एक मेल आईडी बना लीजिए और यहाँ पर दे दीजिए। मैंने मेल आईडी दे दिया। अभी next option PAN card dispatch state, ये बंदा जो है वेस्ट बंगाल से है, क्योंकि मैं भी वेस्ट बंगाल से हूँ, मेरा घर के पास जो भी बंदा है उसका ही बना रहे हो। उसके बाद यहाँ पर आधार सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर name as per Aadhaar, customer के आधार कार्ड में कैसा नेम है वो यहाँ पर देना पड़ेगा, ठीक है। नेम एज पर आधार के मतलब आधार कार्ड में जैसा नेम है वैसा नेम यहाँ पर भी देना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर आधार नंबर देना पड़ेगा, कस्टमर का जो आधार नंबर है वो यहाँ पर देना पड़ेगा। तो आप सही से फिलअप कर दीजिए, अगर गलती करेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। कस्टमर के आधार नंबर भी दे दिए। अभी proof of identity, proof of address, proof of date of birth, ये सब में आप आधार कार्ड सिलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि हम सिर्फ आधार कार्ड से ही ये काम करेंगे। आप लोगों को बताना चाहता हूँ, देखिए यहाँ पर और एक ऑप्शन है सिलेंडर पेन। किसी के अगर दो Pan Card है और आपके दुकान में आता है कि बोलते हैं कि भाई हमारा एक Pan Card सिलेंडर करना है, तो आप यहाँ से Pan Card सिलेंडर भी कर सकते हो। तो इसमें अभी कोई काम नहीं है क्योंकि इस कस्टमर का ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर और एक ऑप्शन है। बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं भाई यहाँ पर सिर्फ अप्लाई करेंगे सिर्फ ई Pan Card मिलेगा, फिजिकल Pan Card नहीं मिलेगा। भाई देखिए यहाँ पर ऑप्शन है whatever you wish to have, मतलब आप क्या चाहते हो, physical PAN card and e PAN card, only PAN card. तो भाई सोचिए आप क्या चाहते हो, आप दोनों ही चाहते हो। मतलब ये जो ऑप्शन है फर्स्ट वाला ऑप्शन इसमें सिलेक्ट किया हुआ है, अगर नहीं है तो इसमें सिलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि आप physical PAN and e PAN दोनों ही लेंगे। समझ में आया? देखिए ऑप्शन है physical PAN card and e PAN card, इस ऑप्शन में आप सिलेक्ट कर लीजिए। करने के बाद यहाँ पर अभी आधार ऑथेंटिकेशन करना पड़ेगा, मतलब जो डिटेल्स आपने फिलअप किया और आधार कार्ड में जो डिटेल्स है अभी दोनों मैचिंग होगा। अगर मैचिंग सक्सेसफुल होगा तो ही आपका एप्लीकेशन एक्नॉलेजमेंट नंबर जनरेट होगा, नहीं तो नहीं होगा। अभी यहाँ पर मैं जेंडर सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि ये मेल है। उसके बाद देखिए डेमोग्राफिक ऑप्शन है, इसमें क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करते ही देखिए क्या आता है, वेरीफाई हो रही है। देखिए इधर Aadhaar authentication status demographic verification successfully, इसका मतलब है हमने जो डिटेल्स यहाँ पर डाला और आधार कार्ड में जो डिटेल्स है दोनों ही सही है, मैचिंग हो गया है और कोई दिक्कत नहीं है, इसीलिए डेमोग्राफिक वेरिफिकेशन सक्सेसफुल आया। अभी हम यहाँ पर सेव में क्लिक करेंगे। सेव में क्लिक करने के बाद यहाँ पर सारे कुछ चेक करने के लिए बोलेगा, ठीक है। आप सही से चेक कर लो कि आपका कोई गलती तो नहीं हुआ है। भाई सही से प्रॉपरली चेक करके करेंगे तो आपका कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। ऐसी ही कुछ भी करेंगे प्रॉब्लम तो आएगा ही आएगा भाई।
देख कर करेंगे, सिंपल बात है भाई। तो यहाँ पर मैंने सारा कुछ देख लिया है सही है प्रॉपरली, आप भी सही से जब भी कर रहे हो सही से प्रॉपरली चेक किया करो, ठीक है। यहाँ पर फिर से कन्फर्म देखिए ऑप्शन है, इसमें क्लिक करूंगा। कन्फर्म में क्लिक करते ही आपके सामने ही अकाउंट एक्नॉलेजमेंट नंबर जनरेट हो गया है। तो भाई बोलिए कितना आसान है। और बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं भाई हमें नहीं हो रही है, हमसे नहीं हो रही है, हमको नहीं आ रही है। भाई कोशिश करो, कोशिश करोगे तो जरूर होगा, ठीक है। अभी इस अकाउंट एक्नॉलेजमेंट स्लिप को आप सेव कर लो। सेव करने के बाद प्रिंट आउट कर लो, नहीं तो डायरेक्ट आप प्रिंट आउट कर सकते हो। सेव करेंगे वो बेस्ट है। कभी भी अगर डिलीट हो जाते मतलब आपको ये नहीं मिलता है, जहां पर आप सेव करके रखेंगे वहां से आप फिर से ले सकते हो भाई, यही एडवांटेज है। दोस्तों आप लोगों के सामने मैंने अकाउंट एक्नॉलेजमेंट जनरेट किया और इसके बारे में डिटेल्स भी बता दिए। अभी सेकेंड स्टेप में मैं आप लोगों को कस्टमर का जो डॉक्यूमेंट है वो कैसे अपलोड करेंगे और जो कस्टमर का फोटो और सिग्नेचर है वो कैसे क्रॉपिंग करेंगे, इसके बारे में डिटेल्स के साथ बताऊंगा। मेरे पास जो कस्टमर का फॉर्म डॉक्यूमेंट वगैरह है वो सारे कुछ अपलोड करूंगा। अपलोड करने के लिए स्टील सिटी का जो एक सॉफ्टवेयर है S C S L F P U, आप अगर स्टील सिटी से ब्रांच आईडी लिए हो तो आपके कंप्यूटर में ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया गया है। तो ये सॉफ्टवेयर ओपन कर लीजिए और अपने बैक ऑफिस के आईडी पासवर्ड, बैक ऑफिस के कोई भी zero one zero two zero three कोई भी आईडी पासवर्ड से यहाँ पर लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करते ही देखिए आपके सामने ऐसे ओपन हो जाएगा। अभी यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। तो उससे पहले देखिए यूजर टाइप पैन, उसके बाद अकाउंट नॉलेज में नंबर यहाँ पर देना पड़ेगा जो मैं अभी यहाँ पर फिल कर दूंगा। उसके बाद साइड में देखिए गो ऑप्शन है, इसमें क्लिक कीजिए। क्लिक करने के तुरंत देखिए डिवाइस सेटिंग यहाँ पर नीचे प्रिंटर आ गया है। आपको बता दूं ये सॉफ्टवेयर ओपन करने से पहले आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में प्रिंटर को कनेक्ट कर लीजिए। अगर कनेक्ट नहीं करेंगे तो आपके साथ दिक्कत हो सकती है, यहाँ पर प्रिंटर का ऑप्शन नहीं आ सकते। इसलिए पहले आप प्रिंटर का कनेक्शन करेंगे, फिर आप S C S L F P U जो सॉफ्टवेयर है जो मैंने ओपन किया वो ओपन कीजिए, ठीक है। फिर आप डॉक्यूमेंट अपलोड कीजिए। अभी मैं आप लोगों को डॉक्यूमेंट अपलोड करके दिखाऊंगा। फर्स्ट अकाउंट एक्नॉलेजमेंट स्लिप को स्कैन करना पड़ेगा जो हमने कल अकाउंट एक्नॉलेजमेंट जनरेट किए हैं। सबसे पहले अकाउंट एक्नॉलेजमेंट स्कैन कर लेते हैं। स्कैन हो रही है, स्कैन हो गया है। अभी सेकंड सेकंड में कस्टमर का फॉर्म, जहां पर हमने कस्टमर का फोटो लगाया है, सिग्नेचर लिए है और बाकी का डिटेल्स फिलअप किया है, वो वाला फॉर्म अभी यहाँ पर स्कैन करना है। दोस्तों एक बात बता दूं, देखिए बहुत ही आसानी से यहाँ पर काम हो रही है। एक सॉफ्टवेयर ओपन कर रहे हो और जस्ट स्कैन कर रहे हो, आपको कोई पी डी एफ फाइल बनाना नहीं पड़ रही है, कोई एक्स्ट्रा चीज नहीं करना पड़ रही है। बहुत ही आसानी से आप यहाँ पर काम कर पाओगे। ठीक है, देखिए मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, सॉफ्टवेयर के थ्रू मैं स्कैनिंग कर रहा हूँ। फॉर्म भी स्कैन हो गया है। अभी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो हमने लिए थे कस्टमर से, आधार कार्ड, वो स्कैन करेंगे। आधार कार्ड भी स्कैन हो गया है। अभी बचा क्या है, कस्टमर का Pan Card, जो पुराना वाला Pan Card है जो करेक्शन करेगा वही वाला जो पुराना Pan Card है उसको स्कैन करेंगे। और एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, कस्टमर का जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लेंगे उस सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में आप कस्टमर के सिग्नेचर भी कर लेंगे। ठीक है, स्कैन कर रही है, स्कैन हो गया है, स्कैनिंग कंप्लीट। अभी और स्कैन करने के लिए कुछ नहीं है। अभी नो में क्लिक करेंगे। नो में क्लिक करते ही राइट साइड में देखिए, राइट साइड में एक अपलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। देखिए देखिए अपलोड फाइल, देखिए यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। अपलोड कर देंगे, इजीली अपलोड हो जाएगा, आपको और कुछ नहीं करना पड़ेगा। और यहाँ पर अगर कुछ गलती कर देते हो स्कैन करने में, तो यहाँ पर देखिए पेज है, पेज में उसके बाद नीचे डिलीट इमेज भी ऑप्शन है, डिलीट करके फिर से आप स्कैन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने अपलोड फाइल में क्लिक कर दिया, अपलोड सक्सेसफुल हो गया है। अभी इसका कोई काम नहीं है, इसको अभी क्लोज कर देंगे। देखिए कितना आसानी से मैंने डॉक्यूमेंट अपलोड किया, मुझे कोई पी डी एफ फाइल बनाने की जरूरत ही नहीं है। डॉक्यूमेंट अपलोड कंप्लीट हो गया है। अभी कस्टमर का जो फोटो और सिग्नेचर है उसको कॉपिंग करना है, क्योंकि डाटा एंट्री करते वक्त हमें फोटो और सिग्नेचर भी अपलोड करना पड़ेगा। उसके लिए भी सॉफ्टवेयर है भाई, टेंशन करने का कोई जरूरत नहीं है। आपको ये सोचने का जरूरत नहीं है कि इतना केबी में रखना पड़ेगा, उतना केबी में रखना पड़ेगा। देखिए scanning and cropping utility software, इसके मदद से आप बहुत ही आसानी से फोटो और सिग्नेचर को क्रॉप कर सकते हो। उससे पहले हमने जिस फॉर्म में कस्टमर से फोटो और सिग्नेचर लगा कर लिया है वो फॉर्म को स्कैन करना पड़ेगा। उस फॉर्म को आप कलर कॉपी में स्कैन कीजिए, मैं भी कलर कॉपी में स्कैन करूंगा। जो पेज साइज होगा वो ए फोर में रखिए और जो रेवोल्यूशन होगा वो दो सौ डी पी आई में रखिए, दो सौ डी पी आई, उससे ज्यादा मत कीजिए, नहीं तो दिक्कत आ सकती है। दो सौ डी पी आई या उससे कम डेढ़ सौ डी पी आई में भी आप स्कैन कर सकते हो। तो कलर कॉपी में अभी हम स्कैन करेंगे। ध्यान रखेंगे कि कलर फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है, इसलिए कलर में स्कैन करना है। तो ध्यान से आप ये चीज कीजिए तो दिक्कत नहीं आएगा, ऐसे ही कुछ भी करेंगे तो दिक्कत आ सकता है। देखिए स्कैन में अभी मैं क्लिक किया, स्कैन हो रही है, स्कैनिंग कंप्लीट हो गया है, फाइल भी फोल्डर में आ गया है। तो स्कैन जो फाइल है इसको अभी हम हमारा आसानी के लिए फोल्डर में लेकर रखेंगे।
यहाँ पर रखेंगे तो दिक्कत हो जाएगा भाई, यहाँ पर और भी बहुत सारा फाइल है। स्पेशली Pan Card के लिए हमारा जो फोल्डर है उस फोल्डर में मैं रखूंगा। और इस फाइल नेम को भी चेंज करना पड़ेगा, क्या देना पड़ेगा वो भी दिखा दूंगा। तो पहले मैं फोल्डर में रख लेता हूँ। देखिए यहाँ पर एक्सेप्ट फॉर्म मेरा जो स्पेशली फोल्डर बनाया हुआ है। आप अगर scanning and cropping software use करते हो तो आपको भी ऐसे कुछ फोल्डर मिला है, वहाँ पर जगह रख सकते हो। अभी देखिए फाइल फाइल का नेम जो है वो रीनेम करना पड़ेगा। रीनेम में क्या देना पड़ेगा, अकाउंट नॉलेजमेंट नंबर, और कुछ मत दीजिए। आप जो अकाउंट नॉलेजमेंट जनरेट किए हो वही अकाउंट नॉलेजमेंट नंबर इस फाइल में दीजिए, ठीक है। अभी ये सब क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद scanning and cropping utility software को ओपन कर लिए है। आपके फोल्डर में जो सीरियल नंबर के उसके हिसाब से आप यहाँ पर बैच नंबर दे सकते हो। उसके बाद ब्राउजर यहाँ से उस फाइल को सिलेक्ट करना पड़ेगा जो हमने फोल्डर में रखा है। देखिए आ गया है। अभी यहाँ पर क्रॉप फोटो इस ऑप्शन में क्लिक करके फोटो क्रॉप कर लेना है। देखिए ध्यान से कीजिए जिससे कि फोटो का इधर उधर काट मत हो जाए, अच्छा से दिखने के लिए मिल जाए फोटो। देखिए मैं जिस तरीके से लिया बहुत ही अच्छा से दिख रही है। अभी नीचे क्रॉप सिग्नेचर, इसमें क्लिक करके सिग्नेचर को भी क्रॉप कर लेंगे। फोटो और सिग्नेचर बहुत ही आसानी से हमने क्रॉप कर लिए। अभी सेव कर लेंगे। सेव करते ही तुरंत ही सेव हो जाएगा। अभी आप लोगों को दिखाऊंगा कि जहाँ पर मैंने आप लोगों को दिखा है कि फॉर्म रखा है, वहाँ पर देखिए एक एक्स्ट्रा फोल्डर हुआ है जो बैच नंबर मैं दिया हूँ उसके हिसाब से फोल्डर हुआ है। और देखिए कस्टमर का फोटो और सिग्नेचर क्रॉप होकर आया है। अभी यहाँ पर मुझे कोई ऐसा झंझट नहीं झेलना पड़ेगा भाई, इतना के भी उतना के भी, भाई इजी है, सॉफ्टवेयर से करेंगे तो बहुत आसान है। और आपको एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आपने अभी तक अगर technical chiru यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो के नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे आगे आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। अभी आपके सामने स्टील सिटी बैक ऑफिस के लॉगिन डैशबोर्ड है, जहां पर आईडी पासवर्ड देकर लॉगिन करना पड़ता है। इससे पहले मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी देना चाहता हूं। आप अगर बैक ऑफिस में Pan Card Correction करने के लिए डाटा एंट्री कर रहे हो तो आपको ध्यान में रखना होगा, आपके पास जो तीन आईडी है ब्रांच कोड के साथ zero one, zero two, zero three लगा के जो तीन आईडी होता है, तीन आईडी का यहाँ पर काम है। कोई भी दो आईडी से आप डाटा एंट्री करेंगे और जो बाकी रहेगा तीन नंबर आईडी उससे आप वेरीफाई करेंगे। आपको टोटल तीन आईडी से यहाँ पर काम करना पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा अभी मैं लॉगिन करके आपको बता दूंगा।
आईडी पासवर्ड देकर आपके सामने ही मैंने लॉगिन किया और ओपन भी हो गया है। अभी यहाँ पर आपको कहाँ जाना पड़ेगा, लेफ्ट साइड में देखिए ऊपर की तरफ जहाँ पर लोगो है, स्टील पैक लिखा हुआ है, इसके नीचे देखिए मेनू बोल के एक ऑप्शन है, थ्री डॉट है। इस थ्री डॉट में आपको क्लिक करना पड़ेगा। करते ही आपके सामने देखिए बहुत सारा ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पर ई गवर्नेंस में क्लिक करना पड़ेगा, उसके बाद टीन सर्विसेज में क्लिक करना पड़ेगा, उसके बाद double data entry slash PAN इसमें क्लिक करना पड़ेगा। करने के बाद देखिए यहाँ पर चेंज ऑप्शन है, इसमें क्लिक करना पड़ेगा, क्योंकि हमने Pan Card Correction करने के लिए अर्थात चेंज करने के लिए अप्लाई किया है, ठीक है। अभी यहाँ पर पेंडिंग शो हो रही है, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है, देखिए pending, to be verified, verified. तो हमें पेंडिंग वाला करना है, जो पेंडिंग है उसको ही करना है। अब यहाँ पर अकाउंट नॉलेज में नंबर देकर भी सर्च कर सकते हो, हम ऐसे ही सर्च करेंगे, ठीक है। गो में क्लिक करते ही जो हमारा पेंडिंग अकाउंट नॉलेजमेंट नंबर है, जिसको हमने पूरा कंप्लीट नहीं किया है, वो शो करने के लाएगा। तो मैंने एक ही किया तो एक ही शो हो रही है। तो यहाँ पर जो अकाउंट नॉलेजमेंट नंबर है इसमें क्लिक करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए बहुत सारे डिटेल्स यहाँ पर आ गया है। अकाउंट नॉलेजमेंट जनरेट करते वक्त हमने जो डिटेल्स N S D L side में दिए थे वो सारे डिटेल्स यहाँ पर ऑलरेडी है। अभी जस्ट बाकी जो डिटेल्स है यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। तो आपके सामने मैं सब कुछ करके दिखाऊंगा, तो आप ध्यान से देखिए। यहाँ पर हाइट रहेगा सिक्योरिटी रीजन के लिए, अगर खुल के दिखाए ना भाई मेरा चैनल ही उड़ जाएगा, ठीक है। तो खुल के नहीं दिखा सकता हूँ, आप जो भी समझ लो, जो ऑप्शन है वही बता दे रहा हूँ कि कैसे करना पड़ेगा। First name change request flag, आपको नेम चेंज करना है क्या? मेरा जो कस्टमर है उसको कोई नेम चेंज नहीं करना है, तो नो में क्लिक करूंगा। अगर नेम चेंज करना होगा तो येस में क्लिक करेंगे, अर्थात पुराना वाला Pan Card में अगर गलत नाम है आप उसको सही कर रहे हो तो यहाँ पर येस में क्लिक करना पड़ेगा। पुराना वाला Pan Card में जो नाम है अभी वही नाम है, तो नो में क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर टाइटल सिलेक्ट करना पड़ेगा। देखिए श्री, श्रीमती, कुमारी, एम एस, मेल का अप्लाई कर रही है इसलिए श्री होगा। फीमेल का अगर अप्लाई करना चाहते हो श्रीमती ऑब्लिक मिसेस, ये सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैंने श्री सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद देखिए update date of birth flag, तो डेट ऑफ बर्थ चेंज करना है क्या? नहीं, कस्टमर का डेट ऑफ बर्थ भी चेंज नहीं करना है, तो नो में क्लिक करेंगे। उसके बाद चेंज रिक्वेस्ट सेक्स फ्लैग, जो जेंडर है वो चेंज करना चाहते हैं क्या? नो, क्योंकि पहले से ही मेल है वो। क्योंकि मेरा कस्टमर का ये सब कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इसीलिए सब में नो नो कर रहा हूँ। आपके कस्टमर का अगर ये सब में कोई भी ऑप्शन चेंज करना है तो यहाँ पर येस में सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। एप्लीकेंट डिटेल्स का पोर्शन जो है वो हमने कंप्लीट कर दी है। अभी नीचे एप्लीकेंट पेरेंट डिटेल्स में जो ऑप्शन है father name change request flag, father name भी हमें चेंज करना नहीं है तो नो में ही सिलेक्ट किए हैं हमने।
उसके नीचे address for communication residence select किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर देखिए update address for communication flag, तो इसमें मैं येस कर दूंगा क्योंकि न्यू एड्रेस जो है वो अपडेट हो जाएगा कस्टमर के लिए, कस्टमर का कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अभी येस में क्लिक किया हूँ। अब यहाँ पर एड्रेस दे दूंगा, कस्टमर का जो भी एड्रेस है वो यहाँ पर फिल कर दूंगा। दोस्तों यहाँ पर कुछ जानकारी देना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पर address line one, address line two, address line three, address line four ऐसे दिया गया है। यहाँ पर मेंशन किया नहीं है कि कहाँ पर ब्लॉक देना पड़ेगा, कहाँ पर विलेज देना पड़ेगा, कहाँ पर पोस्ट ऑफिस देना पड़ेगा, यहाँ पर मेंशन नहीं है। आपके जो फिजिकल फॉर्म है, मतलब कस्टमर का जो फिजिकल फॉर्म है, वहाँ पर जैसे आपने एड्रेस फिल किया ना, यहाँ पर सेम टू सेम तरीके से ऐसे ही फॉर्मेट से आप एड्रेस फिल कर लो। एड्रेस लाइन वन में ब्लॉक देना पड़ेगा, एड्रेस लाइन टू में विलेज देना पड़ेगा, एड्रेस लाइन थ्री में पोस्ट ऑफिस देना पड़ेगा, एड्रेस लाइन फोर में सब डिवीजन देना पड़ेगा, ठीक है। अभी नीचे टाउन ऑब्लिक डिस्ट्रिक्ट, तो यहाँ पर हम डिस्ट्रिक्ट का नेम दे देंगे। उसके बाद स्टेट वेस्ट बंगाल, उसके बाद पिन कोड, उसके बाद zip code, zip code fill करना नहीं पड़ेगा, वो छोड़ दीजिए। उसके बाद S T D code, S T D code nine one दे दीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर और email I D already fill up किया हुआ है। और नीचे देखिए ऑप्शन में दिखाना चाहता हूँ, देखिए telephone oblique email change flag already यहाँ पर येस में सिलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो ये पोर्शन भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अभी नीचे डॉक्यूमेंट्स डिटेल्स, डॉक्यूमेंट्स डिटेल्स में यहाँ पर एक ऑप्शन आपको फिलअप करना पड़ेगा, ये सब आपको फिलअप नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स, तो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हमने एक ही दिया, आधार कार्ड, तो यहाँ पर एक सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सारे कुछ फिलअप किया हुआ है, कुछ करने का जरूरत नहीं है। उसके नीचे है proof of identity details, customer का आधार डेट ऑफ बर्थ देना पड़ेगा, आधार कार्ड में जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर सिलेक्ट करना पड़ेगा। मैं यहाँ पर दे देता हूँ, डेट ऑफ बर्थ दे दिया। अभी जेंडर ऑन आधार, आधार में क्या जेंडर है, मेल, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है पैन प्रूफ फ्लैग, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। PAN card is given as PAN proof, मतलब पैन प्रूफ के लिए आपने Pan Card ही दिया, Pan Card का जेरोक्स अपलोड किया, ठीक है, यही ऑप्शन है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर name of verifier, place of verification, name of verifier में मेरा ही नाम होगा। आप अगर अपने नाम पर ब्रांच आईडी लिए हो, वेरीफायर का नेम आपका ही नेम होगा, ठीक है। उसके बाद प्लेस, तो मैंने यहाँ पर सारे डिटेल्स फिलअप कर दिया, ये भी पोर्शन कंप्लीट हो गया है। अभी नीचे दो ऑप्शन बाकी है, फोटो अपलोडिंग और सिग्नेचर अपलोडिंग, वो भी हम अभी कर देंगे। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के लिए यहाँ पर देखिए चूज फाइल का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर चूज फाइल में सिलेक्ट करके आपको फोटो और सिग्नेचर यहाँ पर सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। फोटो और सिग्नेचर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको और एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, देखिए मैं कितना आसानी से फोटो और सिग्नेचर ले सकता हूँ।
मैं आप लोगों को दिखाया था कि एक सेपरेट फोल्डर बनाया है जहां पर कस्टमर का फोटो एंड सिग्नेचर दोनों ही है। तो यहाँ पर मुझे ज़्यादा ढूंढने का जरूरत नहीं है, इस फोल्डर में गया और फाइल अपलोड कर लिया। और हमने जो पहले ही डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे वो भी आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए व्यू पी डी एफ यहाँ पर ऑप्शन है। दोस्तों देखिए हमने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे वो सारे यहाँ पर है, ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, हमें एक्स्ट्रा कोई अपलोड करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। अभी जो करना है, लास्ट में जो ऑप्शन है लोड इमेज, इसमें क्लिक करना है तो फोटो और सिग्नेचर यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। देखिए यहाँ पर लोड हो गया है। अभी एकदम नीचे लाएंगे, नीचे लाने के बाद देखिए यहाँ पर फोटो सिग्नेचर आ गया है और नीचे का ऑप्शन और एक आ गया है अपडेट। इस अपडेट में अभी क्लिक करना पड़ेगा। अपडेट में क्लिक करते ही पैन अपडेट सक्सेसफुली हो गया है। हमने ये डाटा एंट्री जो भी आईडी से किया अभी दूसरे आईडी से करेंगे। अगर आपने जीरो वन से किया तो जीरो टू से अभी कीजिए, नहीं तो जीरो थ्री से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जिससे किया उसको छोड़ के अभी जो दो बाकी है उसमें से कोई भी एक से फिर से डाटा एंट्री कीजिए, ठीक है। मैं फिर से यहाँ पर लॉगिन करके फिर से डाटा एंट्री करके आप लोगों को दिखाऊंगा। हमने first data entry zero two से किया, second data entry zero three से करेंगे। मैं यहाँ पर जीरो टू जीरो थ्री क्यों बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोगों को शायद दिक्कत होगा समझने में। भाई देखो, आप अगर ब्रांच आईडी लिए हो तो आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं, आप अगर नहीं लिए हो तो आप सोच सकते हो कि भाई जीरो वन जीरो टू क्या है। इतना पहले सोचने का कुछ भी नहीं है, आप जस्ट वीडियो को देखो तो समझ में आएगा, ठीक है। अभी यहाँ पर लॉगिन में क्लिक करूंगा तो लॉगिन देखिए हो गया है। लॉगिन होने के बाद फिर से मेनू में जाना पड़ेगा, e governance, TIN services, double data entry, change, उसके बाद गो। अकाउंट में नंबर आ गया है। अभी राइट साइड की तरफ यहाँ पर maker one, maker two option है। देखिए मेकर वन में हमने जीरो टू से किया, इतना ज़्यादा शायद नहीं दिख रही है, लास्ट में जो जीरो टू है वही देख पा रहे हो आप। ब्रांच कोड मैंने हाइड कर दिया, तो जीरो टू से फर्स्ट मेकर वन में हमने किया। अभी मेकर टू में जीरो थ्री से करेंगे, उसके बाद जो बचा रहेगा जीरो वन उससे हम वेरीफाई करेंगे। तो इतना ज़्यादा कुछ नहीं है, आसान चीज़ है। तो आप वीडियो को पूरा देखिए तभी आपको समझ में आएगा। अभी यहाँ पर अकाउंट नंबर पर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही यहाँ पर डिटेल्स आ गया है। अभी same to same fill up करना पड़ेगा, जैसे पहले दिखाया था ऐसे ही फिर से यहाँ पर डाटा एंट्री करना पड़ेगा। लेकिन आपको फिर से फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना नहीं है। फोटो और signature one time first time कर दीजिए, अभी नहीं करना है। यहाँ पर जस्ट डाटा एंट्री करना है, डाटा एंट्री कर लीजिए, उसके बाद वेरीफाई करना पड़ेगा। इस बार मैं जल्दी जल्दी करके दिखाऊंगा, जो मेकर वन में किया वो मेकर टू में आपको करना है, ठीक है।
First applicant details, applicant details में सारे में नो कर दिए है क्योंकि कस्टमर का यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब पहले जैसे ही है, कोई दिक्कत नहीं है। उसका second portion applicant parent details, parent details भी हमें चेंज नहीं करना है तो पहले जैसे दिखाए थे। आपके कस्टमर का अगर चेंज करना है तो आप वो येस कर लीजिए भाई, ठीक है, तभी चेंज होगा। उसका एड्रेस फ्लैग में येस करेंगे क्योंकि हमें एड्रेस नहीं डालना है, एड्रेस पूरा डाल देंगे। एड्रेस मैं यहाँ पर दे दूंगा, जैसे आपको बताया था फॉर्म की फॉर्मेट के हिसाब से आप यहाँ पर एड्रेस डालेंगे। मैंने पूरा एड्रेस डाल दिया है। अभी next question document details, document details में नंबर ऑफ सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको वन देना है क्योंकि सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट हम एक ही दिए, आधार कार्ड। उसके बाद नीचे प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी डिटेल्स, यहाँ पर कस्टमर का डेट ऑफ बर्थ देना पड़ेगा। उसके बाद जेंडर सेलेक्ट करना पड़ेगा, पैन प्रूफ फ्लैग, और फर्स्ट जो ऑप्शन है PAN card is given as PAN proof. उसके बाद name of verifier, place of verification, फिर नीचे लाएंगे और अपडेट में क्लिक करेंगे, करते ही पैन अपडेट सक्सेसफुली। दोस्तों बैक ऑफिस में तीन आईडी मैंने आपको बताए थे, तीन आईडी में से दो आईडी का काम हमारा खत्म हो चुका है। अभी जो बचा है उससे वेरीफाई करेंगे। आपके सामने ही लॉगिन करूंगा, लॉगिन भी हो गया है। अभी फिर से मेनू में जाना पड़ेगा, e governance, TIN services, double data entry. उसके बाद चेंज में नहीं करना है, चेंज तो हमने दो बार कर दी है, और आपको डाटा एंट्री करना है। अभी आपको वेरीफाई करना है। नीचे देखिए चेंज कंपेयर ऑब्लिक वेरीफाई, इस ऑप्शन में क्लिक करना पड़ेगा। गो में क्लिक करते ही अकाउंट नंबर आ गया है। और राइट साइड में मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ मेकर वन, मेकर टू। देखिए मेकर वन में हमने जीरो टू से किया और मेकर टू में जीरो थ्री से किया। अभी बचा है हमारे पास जीरो वन, तो जीरो वन से हम वेरीफाई करेंगे। इस साइड में देखिए not verify लिखा हुआ है, तो इसको वेरीफाई कर देंगे तो वेरीफाई हो जाएगा। बहुत सारे लोग ऐसे भी बोल सकते हैं कि भाई एक, एक में ब्लैक कलर दिखा रहा है, एक में रेड कलर दिखा रहा है, कोई गड़बड़ है क्या? भाई कोई गड़बड़ नहीं है, ठीक है। अभी अकाउंट नॉलेजमेंट नंबर पे क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करते ही देखिए बहुत सारे डिटेल्स आ गया है, आपने जो फिलअप किया है वही डिटेल्स है। तो नीचे देखिए एक कॉलम होगा, इसको यहाँ पर ऐसे स्क्रॉल कीजिए। स्क्रॉल करने के बाद ऊपर की साइड देखिए वेरीफाई लिखा हुआ है, इसी वेरीफाई ऑप्शन में आपको क्लिक करना पड़ेगा। उससे पहले आपको मैं बताना चाहता हूं कि एक बार चेक कर लीजिए, इधर चेक कर लीजिए सही से सब कुछ ठीक है कि नहीं है। ठीक है तभी वेरीफाई ऑप्शन आया है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। अगर पहले जो डाटा एंट्री आपने किया है उसमें कोई गड़बड़ किया है, कोई गलती की है आपने, तो इस साइड में जो ऊपर की तरफ वेरीफाई ऑप्शन है ना वो नहीं शो कराएगा।
यहाँ पर सही होगा तभी यहाँ पर वेरीफाई ऑप्शन शो होगा, नहीं तो नहीं होगा। ये बात समझ लीजिए, मतलब गलती होने का कोई चांस नहीं है। अगर सही है तो ही वेरीफाई आएगा, गलत है तो वेरीफाई नहीं होगा। मतलब आपने जो दो डाटा एंट्री किया, एक डाटा एंट्री में कुछ दिया और एक डाटा एंट्री में कुछ अलग दिया, तो दोनों तो मैचिंग नहीं हो रही है। मैचिंग नहीं होगा तो वेरीफाई भी नहीं आएगा। फिर मैचिंग हुआ है तभी वेरीफाई आया है भाई। अभी मैं यहाँ पर वेरीफाई कर दूंगा। वेरीफाई करते ही काम खत्म, पैन वेरीफाई सक्सेसफुली हो गया है। अभी हमारा जो करेक्शन प्रोसेस है पूरा कंप्लीट हो गया है। अभी दस से पंद्रह दिन वेट करना पड़ेगा ई Pan Card मिलने में। हमने जो ईमेल आईडी दिए है एप्लीकेशन करते वक्त, उसी ईमेल आईडी पर ई Pan Card आ जाएगा और बाई पोस्ट के थ्रू कस्टमर के वहाँ फिजिकल Pan Card भी आ जाएगा।